अस्सलामुअलैकुम। आज हम देखेंगे कि सिंपल kurti ki cutting kaise होती है, जिसके लिए हमने ये प्रिंटेड कपड़ा ले लिया है, ये पैटर्न वाला है। तो पैटर्न को ठीक बीच में हम फोल्ड करेंगे और cutting स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले हम शोल्डर लेंगे। शोल्डर है पंद्रह, तो पंद्रह का आधा साढ़े सात और आधा इंच सिलाई लेंगे। और यहाँ पे शोल्डर का आधा साढ़े सात लंबाई लेंगे, जहाँ पे हम सीना मापेंगे। सीना है हमारा छत्तीस, तो नौ चौक छत्तीस, नौ रखेंगे और ढाई इंच प्लस करेंगे। यहाँ पे हम कमर लेंथ लेंगे जो चौदह है तो साढ़े चौदह रखेंगे, आधा इंच सिलाई का। और गोलाई है थर्टी वन, तो उसका हम चौथा करके ढाई इंच प्लस कर देंगे। जो भी हमारा मेज़रमेंट होगा उसका चौथा करके हम ढाई इंच प्लस करेंगे। ये हिप लेंथ है बाईस, तो साढ़े बाईस रखेंगे। और हिप राउंड है चालीस, तो चालीस का चौथा दस और ऊपर से प्लस ढाई इंच करेंगे हम, तो साढ़े बारह रखेंगे। और सेम दामन भी साढ़े बारह रखेंगे, ये स्ट्रेट cutting होगा दामन। अब हिप और दामन की सीधी लाइन करेंगे, ये सीधी स्केल रखकर, और तलवार शेप में हम स्केल लेकर राउंड हिस्सा हिप की तरफ और सीधा हिस्सा कमर की ओर रखकर इस तरह निशान करेंगे। स्केल घुमाते हुए सीने की तरफ राउंड देकर कमर की शेप देंगे। यहाँ पे एक सीधी लाइन दे देंगे हम, ये आठ पे है, और मिडल में इस तरह मार्किंग करके आर्म आर्म होल की गोलाई देंगे। आधा इंच हम क्रॉस कट करेंगे साइड गले तक। तो हमने साइड गला भी बना लिया है। छः है तो हमने पौने तीन रखा है और इस तरह हमने क्रॉस लाइन दे दी है। अभी शोल्डर हम कम कर देंगे ताकि पीछे पाँच इंच गला है, यानी साढ़े तीन के ऊपर गला होगा तो हम जो भी हमारा शोल्डर होगा उससे दो इंच माइनस कर देंगे और इस तरह एक लाइन कर देंगे। मगर यहाँ पे जो हम है शोल्डर परफेक्ट शोल्डर का आधा रखेंगे, यानी साढ़े सात, और इस तरह क्रॉस में लाइन कर देंगे और एक राउंड दे देंगे आर्म होल का। इस तरह पीछे तीन के ऊपर गला हो तो दो इंच शोल्डर में माइनस कर देना है, यानी आपका शोल्डर पंद्रह चौदह जो भी है, जैसे पंद्रह है तो हमने तेरह रखा। इस तरह जो भी शोल्डर उसमें दो इंच माइनस रख दीजिए और कट करिए। इंशाल्लाह कभी आपका शोल्डर गिरेगा नहीं और बहुत अच्छी फिटिंग आएगी। तो इस तरह हमने सारी cutting कंप्लीट कर ली है। तो आपको इंशाल्लाह ये cutting पसंद आया होगा, समझ में आया होगा। दो से तीन बार देख लीजिए, इंशाल्लाह समझ में आ जाएगा। और ये परफेक्ट फिटिंग है, बिल्कुल भी आपको लूज़ या टाइट का कोई भी प्रॉब्लम नहीं रहेगा। बहुत ही फिटिंग वाला हमारा cutting है, तो इंशाल्लाह आपको ज़रूर पसंद आएगा। यहाँ पे हमने आर्म होल साढ़े सात इंच नीचे लिया था, उसमें एक इंच प्लस करके साढ़े आठ हम कपड़ा लेंगे जो आस्तीन की cutting करेंगे। इस तरह के मेज़रमेंट में सिलाई में थोड़ा भी कपड़ा आगे पीछे नहीं होगा, कंप्लीट आपकी आस्तीन बैठ जाएगी। यहाँ आर्म होल में हमें नौ कपड़ा है तो आस्तीन भी cutting में भी देखिए नौ कंप्लीट आया है, यानी परफेक्ट जितना आर्म होल है उतना ही आस्तीन में कपड़ा है। तो आप भी इस तरह cutting करिए और cutting में माहिर हो जाइए। दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।